MamtaKaliaji का उपन्यास Sapnom Ki Home Delivery (Episode-1। इस बिंदु पर पहुंचकर यह कहना मुश्किल था कि हालात ने यह शौक बनाया था या शौक ने हालात। जो भी हो, अब तो यह शौक करियर में बदल चुका था। मौजूदा वक्त में वह देश की मशहूर पाक कला और व्यंजन विशेषज्ञ मानी जाती थी। उसके नाम से व्यंजन पुस्तकों की एक पूरी श्रृंखला पांच भाषाओं में अनुवाद होकर छपती। उसका नाम रुचि जोड़कर पुस्तकों के शीर्षक इस प्रकार थे: रुचि की रसोई, रुचि के रसीले व्यंजन, रुचि के नाश्ते, रुचिर पकवान और रुचि रसना। दो टीवी चैनल पर उसका साप्ताहिक कार्यक्रम आता, सुरुचि और स्वाद। दोनों कार्यक्रमों में रुचि को अत्याधुनिक रसोई में व्यंजन बनाते हुए दर्शाया जाता। रुचि का बोलने का ढंग बहुत प्रभावशाली था। पहले शब्द नमस्कार के साथ ही वह अपनी उत्फुल्ल मुद्रा से दर्शक को अपने आकर्षण में बांध लेती। आधे घंटे के कार्यक्रम में रुचि दो व्यंजन प्रस्तुत करती। कमाल यह था कि पिछले डेढ़ साल में एक भी बार न उसने व्यंजन में दोहराव डाला न प्रस्तुतिकरण में। कार्यक्रम शुरू होने के पूर्व एक सहायक समस्त सामग्री करीने से गैस के पास रख देता। इस माहौल में व्यंजन बनाने में रुचि को आनंद आता, क्योंकि बनाने से पूर्व की तैयारी हमेशा उसे की हुई मिलती। हर बार गैस का चूल्हा चमचमाता हुआ दिखता, जैसे अभी शोरूम से खरीद कर लाया गया हो। दोनों ही टीवी चैनलों में होड़ लगी रहती, किसका रसोई घर ज़्यादा सुंदर और आधुनिक लगे। क चैनल में उसके सहायक का नाम कुर्बान अली था। रुचि को उसका नाम लंबा लगा तो उसने कहा, कुर्बान अली, प्रोग्राम में आपको सिर्फ अली कहकर बुलाऊं तो आप बुरा तो नहीं मानेंगे? कतई नहीं मैम, जैसा आप चाहें। म चैनल में उसका सहायक वीरेंद्र सिंह था। वीरेंद्र ने जयपुर के रेस्तरां में सहायक के रूप में कुछ तजुर्बा हासिल किया था। रुचि को लंबे नामों से चिढ़ थी। उसने वीरेंद्र सिंह को वीर पुकारना शुरू कर दिया। दोनों सहायक समझदार थे और अपने काम में चुस्त। कार्यक्रम की आरंभिक तैयारी और परवर्ती समेकन वे कुशलतापूर्वक संभालते।
उन्हें पता रहता कि सफ़ेद नमक के पहलू में लाल मिर्च और फिर हल्दी रखी कितना अच्छा दृश्य देगी, या कौन सी मिक्सी कितनी पारदर्शी है कि उसमें पीसा गया धनिया और मिर्च का पेस्ट कलात्मक दिखे। रसोई घर की दीवार पर टंगे करछुल, पौनी और कद्दूकस कभी काम न आते। व्यंजन की तैयारी में पारदर्शी शीशे के बर्तन इस्तेमाल होते और पकाने में चमचमाते हुए कैसरोल। ये अत्याधुनिक शैली के रसोई घर रुचि की अपनी उठवा रसोई से एकदम अलग और अद्भुत थे। रुचि के अपने एक बीएचके के फ्लैट में रसोई के नाम पर एक तीन स्क्वायर फीट की जगह थी, जिसमें एक प्लेटफॉर्म और सिंक के सिवा और कोई उपकरण नहीं था। मकान मालिक से जब उसने पूछा था कि इतने छोटे रसोई घर में खाना कैसे बनेगा, न यहाँ चिमनी है न खिड़की, अंधेरा इतना कि बिना बिजली जलाए आप एक चम्मच भी नहीं उठा सकते। मकान मालिक शमशेर सिंह ने ताज्जुब से उसे देखकर कहा था, क्या आप घर में खाना पकाएंगी? उसके साथ आई सहेली जिज्ञासा ने कहा, और खाना कहाँ बनाएंगे, क्या सड़क पर? शमशेर ने उसके तंज का कोई जवाब न देकर कहा था, हमारे सारे किराएदार केटरिंग सर्विस से खाना मंगाते हैं। खुद हमारी मिसेस ने आज तक खाना नहीं पकाया। आप एक माइक्रोवेव ओवन रख लीजिए और दो चार ओवन प्रूफ बर्तन। रुचि को हल्की सी तसल्ली भी हुई थी कि जीने का यह बड़ा आसान तरीका होगा। फिर हफ्ते में दो दो दिन दोनों चैनलों पर पाक कला के नमूने प्रस्तुत करने के बाद उसके अंदर इतनी ऊर्जा ही नहीं बचती थी कि वह अपने खाने के बारे में सोचे। जिज्ञासा ने सुझाया, आजकल तो खाना बनाना बड़ा आसान हो गया है। तू ढेर से तैयार व्यंजनों के पैकेट खरीद लेना और एकदम शाही अंदाज में दावत खाना। हमें भी बुला लिया करना। मैं किसी को बताऊंगी नहीं कि राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त व्यंजन रानी रुचि कैसे रहती हैं। रुचि चाहती तो बड़ा मकान ले सकती थी, लेकिन इस इमारत का रख रखाव उसे पसंद आया। एक तो दोनों चैनलों के स्टूडियो यहाँ से करीब थे, दूसरे ओशिवरा स्थित यह विक्टोरिया चेंबर्स मशहूर बिल्डर सनटॉप वालों के थे, जिनकी सुरक्षा व्यवस्था के बारे में कहा जाता था कि यहाँ ताले चाबी का क्या काम। फाटक पर कड़ा सुरक्षा प्रबंध था। हर फ्लैट टावर के इंटरकॉम से जुड़ा हुआ था। रुचि के अनेक प्रशंसक और प्रशंसिकाएं थीं। वे उसे सराहना के खत लिखते, फोन करते और ईमेल भी। टीवी चैनल के माध्यम से भी पत्र आते। कभी किसी दिलचस्प खत का जवाब कार्यक्रम के दौरान दिया जाता। इससे कार्यक्रम की टीआरपी बढ़ जाती। प्रायोजकों के सुझाव पर महीने में एक दिन सबसे दिलचस्प खत लिखने वाले दर्शक को कार्यक्रम में आमंत्रित किया जाता।
उससे उसी की पसंद का व्यंजन बनवाया जाता। ज़्यादातर ऐसी आगंतुक महिलाएँ या लड़कियाँ होती। कभी कभी ऐसा पुरुष प्रशंसक भी आ पहुँचता जो खाने या खिलाने का शौकीन होता। ऐसे ही एक आमंत्रित आयोजन में सर्वेश नारंग को बुलाया गया था। नहीं, सर्वेश नारंग सुरुचि कार्यक्रम का प्रशंसक नहीं था। उसने चैनल को लिखे अपने पत्र में रुचि के व्यंजन को चुनौती दी थी। रुचि के लिए यह पहला मौका था कि किसी ने उसकी पाक कला पर प्रश्न चिन्ह लगाया। कार्यक्रम निर्देशक ने निर्णय लिया कि ऐसे दर्शक को कार्यक्रम में बुलाकर शांत अवश्य किया जाए, नहीं तो वह नकारात्मक वातावरण बनाता रहेगा। के के जोशी बोले, किसी के मुँह पर तो टेप नहीं लगाया जा सकता, उसे जो बोलना है हमारे कार्यक्रम में बोले, जगह जगह विषवमन न करें। रुचि ने याद किया, पिछले हफ़्ते उसने दलिया भरी आलू टिक्की व्यंजन की विधि प्रस्तुत की थी। व्यंजन इस प्रकार था। उबले आलू चार, दलिया पच्चीस ग्राम, ब्राउन ब्रेड दो स्लाइस, नमक स्वादानुसार, थोड़ी सी सूजी, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा, सवा चम्मच चाट मसाला, एक हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, रिफाइंड तेल। कार्यक्रम के पूर्व रुचि ने यह व्यंजन बनाने की रिहर्सल भी की थी। विधि संतोषजनक पाने पर ही वह दर्शकों के सामने पहुँची थी। सर्वेश नारंग की शिकायत थी कि यह टिक्की इतनी गरिष्ठ है कि सामान्य आमाशय का आदमी इसे पचा नहीं सकता। उसने घर पर यह टिक्की बनाई। उसकी माँ ने यह व्यंजन खाकर रात भर करवटें बदली। उन्हें वायु और बदहजमी का दौरा पड़ गया। सर्वेश नारंग ने बेहद गुस्से में पत्र लिखा, अव्वल तो आपको अपने कार्यक्रम में यह बताना चाहिए कि किस व्यंजन को कितने साल का आदमी खा सकता है। मधुमेह, रक्तचाप और बदहजमी वालों के लिए अलग से निर्देश होने चाहिए। आपकी विशेषज्ञ आध घंटे में मुश्किल से मुश्किल व्यंजन बनाकर पर्स लटकाकर चली जाती है। यह दर्शकों के प्रति सरासर अन्याय है। मीटिंग में रुचि भी मौजूद थी। उसने कहा, उन्हें उत्तर दे दीजिए, हम कोई हेल्थ फ़ूड प्रोग्राम नहीं करते। यह शुद्ध रूप से स्वस्थ, नॉर्मल खाने पीने के शौकीन लोगों के लिए कार्यक्रम है। निर्देशक के के जोशी ने सिर हिलाया, नो मिस रुचि, हम कोई लफड़ा नहीं मांगते। आप उसको अपनी बात से कायल करो तभी जमेगा।
रुचि को चुनौती मिल गई। उसने कमर कस ली। रात भर उसने विचार किया। अंततः वह मान गई कि सर्वेश नारंग को उसके कार्यक्रम में अतिथि की हैसियत से बुलाया जाए। प्रायः रुचि पाश्चात्य पोशाक में स्क्रीन पर आती। उस दिन उसने पारंपरिक साड़ी ब्लाउज पहना और माथे पर बड़ी सी बिंदी लगाई। स्टूडियो के मेकअप रूम में दर्पण ने उसे बताया कि वह खूब फब रही थी। कार्यक्रम से 20 मिनट पहले सर्वेश नारंग अपनी सफ़ेद कार में प्रकट हुआ। वह कोई युवा तुर्क नहीं, बल्कि तकरीबन 50 साल का परिपक्व व्यक्ति था। अपने पत्र के तेवर से अलग वह नपा तुला बोलने वाला आदमी लगा। पूर्व योजना के अंतर्गत निर्धारित वाक्य बोलते हुए रुचि ने बताया कैसे सुरुचि कार्यक्रम महिलाओं के साथ साथ पुरुषों और बच्चों का भी पसंदीदा है। उसने सर्वेश नारंग का परिचय देते हुए कहा कि सर्वेश हमारे व्यंजन में अपनी ओर से परिवर्तित विधि प्रस्तुत करने जा रहे हैं। सर्वेश ने कार्यक्रम के प्रस्तुतिकरण में काफ़ी आत्मविश्वास का परिचय दिया। उसने तयशुदा आलेख से हटकर कहा, आलू की टिक्की हम सबका मनपसंद नाश्ता है, इसलिए यह ज़रूरी है कि इसे ऐसे बनाया जाए जिससे यह हल्का और सुपाच्य हो और हर उम्र के खाने वाले को हजम हो जाए। रुचि मैम की व्यंजन विधि में मेरी तरफ से यह बदलाव पेश है। सर्वेश ने आलू की पिट्ठी उठाकर उसे गोल टिक्की का आकार दिया और दर्शकों को संबोधित किया। इसमें दलिए की जगह आप उबली हुई मूंग दाल और हरा धनिया भर सकती हैं। दूसरा सुझाव है, इसमें बारीक कटा प्याज भर सकती हैं। तीसरा तरीका है, आप इसमें कॉर्नफ्लेक्स भर सकती हैं। इसे तलने की बजाय छिचले तवे पर आप एक चम्मच तेल में सेंक सकती हैं। सर्वेश ने बड़े सुथरेपन से समस्त विधि का डेमो दिया। कार्यक्रम खत्म होने के बाद जैसा रिवाज था, पूरी इकाई ने व्यंजन चखा। इसमें शक नहीं कि आलू की यह नई टिक्की स्वादिष्ट और हल्की थी। इस सिलसिले में रुचि को थोड़ी सी तकलीफ हुई, पर ज़्यादा नहीं। उसे पता था कि क चैनल के पास उसका विकल्प नहीं था। बहुत से अखबार और पत्र पत्रिकाएं उससे व्यंजन स्तंभ लिखवाती और सचित्र छापती। उसकी कई पुस्तकें भी प्रकाशित हो चुकी थी। दर्शकों और पाठकों के बीच वह घर घर में रचा बसा नाम हो गई थी। उसके कितने ही व्यंजन इतने लोकप्रिय थे कि चैनल उन्हें बार बार दिखाता।
उस दिन सर्वेश और रुचि के बीच विजिटिंग कार्ड का आदान प्रदान महज औपचारिकता रही। दोनों में से किसी को भी परस्पर कोई अदम्य आकर्षण अनुभव नहीं हुआ। वैसे सर्वेश उसका कार्यक्रम दोनों चैनलों पर देखता रहा। उसे यही लगता कि रुचि की व्यंजन विधियों से ज़्यादा जानदार उसकी प्रस्तुति विधि है। उसकी मुस्कान और हंसी में जीवंतता थी, आवाज़ में माधुर्य। वह जिस अदा से कड़ाही में करछुल चलाती, माइक्रोवेव ओवन खोलकर उसमें व्यंजन की ट्रे लगाती या जैसे वह प्लेट में खाना सजाती, उसके आगे व्यंजन का स्वाद क्या चीज़ था। आठ हफ्ते बाद एकाएक स्वाद कार्यक्रम के लिए सर्वेश नारंग को बुलावा मिला। म चैनल के इस कार्यक्रम में सर्वेश नारंग को मेहमान का पकवान प्रस्तुत करना था। उसे लगा इस बुलावे में रुचि शर्मा का हाथ हो सकता है। सर्वेश नारंग खाना बनाने और खाने को गैर ज़रूरी कामों की फहरिस्त में रखता था। उसे लगता जो काम दूसरे लोग हमसे ज़्यादा सुघड़ तरीके से कर सकें, उसमें अपनी ऊर्जा लगाना फिजूल है। इतने अच्छे रेस्तरां और टेक होम सर्विसेसों के रहते खाना बनाना समय की बर्बादी के सिवा कुछ भी नहीं। लेकिन उसका खोजी मन रुचि शर्मा को उतना गैर ज़रूरी मानने को तैयार न था। इन दिनों माँ उसके पास आई हुई थी। उन्होंने भी कहा, पुत्र जाके देख तो सही, वो कुड़ी पुट्ठे सीधे की पकवान सिखांदी है। तू टीवी पर दिसेगा तो मैनू बहुत चंगा लगेगा। अगस्त का महीना था, सावन का मौसम। सर्वेश ने टीवी के छोटे पर्दे पर कहा, रिमझिम फुहारों में आप कुछ मीठा कुछ नमकीन खाना चाहते हैं तो आज मैं आपको पुए और पकोड़े बनाने की विधि बताता हूँ। पुए को कई शहरों में गुलगुले भी कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे डोनट कहते हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत आसान है। सर्वेश नारंग की सक्रियता और दक्षता दर्शनीय थी। उसने बिल्कुल पेशेवर अंदाज में कहा, थोड़ी सी सूजी, पिसी हुई चीनी, छोटी इलायची और सौंफ आधे दूध आधे पानी के साथ घोल लें। दस मिनट घोल को ढक कर रखें। तब तक हम कड़ाही चढ़ाते हैं। लीजिए, हो गए दस मिनट। एक बार फिर घोल को फेंट लीजिए। कढ़ाई में रिफाइंड तेल गरम करें। गोल चम्मच से गरम तेल में पुआ छोड़ें। फूलते ही आंच धीमी करें। एक एक पुए को अलग अलग उल्टें पलटें। लीजिए, पुए तैयार हैं। सहायक वीरेंद्र सिंह ने प्लेट आगे रखी, किंतु लीक से हटकर सर्वेश ने पुओं को एक छोटी ट्रे में रखा और कहा, चक्कर देखिए मैडम। बिना वक्त गवाए सर्वेश ने अगला आइटम पेश किया। पकौड़े आप सब खाते खिलाते होंगे। आपने गौर किया होगा कि हर घर के पकौड़ों का स्वाद कुछ अलग, कुछ खास होता है। अक्सर लोग अपना ट्रेड सीक्रेट बताते नहीं हैं। लीजिए, पकौड़ों की विधि यह है।
फूल गोभी उसके फूल अलग किए हुए हों, बेसन, नमक, अजवाइन स्वादानुसार, हरी मिर्च दो, अनारदाना पिसा हुआ एक चम्मच, चुटकी भर खाने का सोडा। सर्वेश धड़ल्ले से बोल रहा था, उसका आत्मविश्वास देखकर लग रहा था वह पेशेवर रसोइया है। कार्यक्रम रोचक रहा। प्रस्तुति भी जानदार थी। आध घंटे की समय सीमा में उसने दो व्यंजन बनाकर दिखा दिए। निर्देशक के के जोशी ने प्रोग्राम के बाद सर्वेश से पूछा भी, क्या आप भी किसी होटल वगैरह से जुड़े हुए हैं? नहीं, सर्वेश हंसा, मैं तो खोजी पत्रकार हूँ, सारा दिन खबर सूंघता हूँ, रात को रिपोर्ट करता हूँ। जोशी थोड़ा सहम गया। समय ऐसा था कि मीडिया से सब डरते। समाचार चैनलों पर कभी-कभी किसी नेता या व्यवसायी का रंगे हाथों पकड़ा जाना दिखाया जाता और उस चैनल की टीआरपी बेतहाशा बढ़ जाती। दो चार दिन आरोप प्रत्यारोप का वितंडा रहता और उसके बाद उन खोजी पत्रकारों से परिचय करवाया जाता जिन्होंने उस खबर को अंजाम दिया। ये पत्रकार स्क्रीन के सामने ऐसे खड़े होते जैसे उन्होंने नंगे हाथों शेर मारा हो। कुछ दिनों के लिए घूसखोरों, काला बाजारियों और भ्रष्ट नेता अफसरों के जल ठंडे रहते। खोजी पत्रकारिता पांचवी सत्ता बनती जा रही थी। रुचि ने स्टूडियो से बाहर आते हुए कहा, आपने अपने दोनों व्यंजन तले हुए बनाए हैं, जबकि उस दिन आपको इसी बात पर ऐतराज़ था कि मेरा व्यंजन तला हुआ है। सर्वेश ने कहा, आपके व्यंजन में तलना ज़रूरी नहीं था, वह ऊपर से थोपा गया था। इस पर लंबी बहस हो सकती है। मैं इतना वक्त आपको नहीं दे सकता। जेब से मोबाइल निकालकर सर्वेश ने घड़ी देखी और कहा, फिर मेरे लिए खाना पीना इतना अहम काम नहीं। सर्वेश बिना विदा का इंगित किए अथवा एक भी अतिरिक्त शब्द बोले बिना चला गया। रुचि को इस आदमी से चिढ़ हुई। अच्छा भला पत्रकार है, अपने अखबार से मतलब रखे, उसके कार्यक्षेत्र में अपनी टांग क्यों अड़ाता है। यह तो कई दिन बाद रुचि पर उद्घाटित हुआ कि उसके लिए हजारों प्रशंसकों के बावजूद इस एक आलोचक सर्वेश नारंग की असहमति क्यों अहम हो गई। मौसम बदले, व्यंजन तालिकाएं बदली, सुरुचि और स्वाद कार्यक्रमों की सफलता बढ़ती गई। रुचि खुद विस्मित थी। इन कार्यक्रमों में ऐसा क्या है कि इनकी टीआरपी ए ग्रेड कार्यक्रमों से टक्कर लेती है। पैसा उस पर बरस रहा था, आय कर की राशि हर साल बढ़ रही थी, लेकिन कभी-कभी रुचि अवसादग्रस्त हो जाती। उसे लगता उसका जीवन मशीनी बनता जा रहा है। उसके जीवन में बस पाकशास्त्र ही पाकशास्त्र रह गया है।
इतने साल बीत गए, इतनी उच्च शिक्षा बर्बाद गई, पता नहीं कैसे वह कलम की जगह करछुल से जीविका कमाने लगी। इससे भी बड़ी हैरानी की बात यह थी कि टेलीविज़न की पाक कला विशेषज्ञ अपने घर में खाना बनाने में ज़रा भी यकीन नहीं करती। वह चाय, कॉफ़ी और ठंडे पेय पदार्थों पर दिन निकालती। कभी कभी वह चावल उबालती अथवा आलू। ओशिवरा में टेक होम केटरिंग सर्विस का बोलबाला था। रही सही कमी उन फूड गिफ्ट के पैकेटों से पूरी हो जाती, जो विभिन्न डिब्बाबंद आहार तथा मसाला कंपनियां उसे इस गुजारिश के साथ भेजती कि वह इन उत्पादों के विज्ञापन में मॉडलिंग करना कबूल कर ले। वह देख सकती है कि उसी के बनाए व्यंजन इन मसालों अथवा सामग्री के साथ कितने लजीज बने हैं। अक्सर उसका फ्रिज ऐसे आहार उपहारों से भरा रहता।